अस्सलाम वालेकुम। चलिए इस वीडियो में हम लोग समझते हैं कि अलिफ से लेकर बड़ी ये तक उर्दू में कैसे लिखा जाता है। और वैसे भी आप लोगों के बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि उर्दू में लिखना बता दीजिए, तो वही इस वीडियो में हम लोग समझेंगे लोग। और ज़रा ध्यान से सुनिएगा और ध्यान से समझिएगा और लिख कर प्रैक्टिस भी कीजिएगा, तभी आप लोगों को लिखना भी आएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और ध्यान से देखिएगा। अब ज़रा ध्यान दीजिए, सबसे पहले हम लोग लिखेंगे अलिफ। इस खड़े लकीर को इस तरह खींचना है, इसको बोलते हैं अलिफ। इसका प्रोनाउंसिएशन होता है अ। अब देखिए इसको कहते हैं बे, और बीचे एक ठो नुक्ता देना है, इसको बोला जाता है बिंदु। तो क्या करना है आपको, इस तरह कर कर और ऐसे कर देना है, ठीक है। तो ये हो गया बे, इसका प्रोनाउंसिएशन होता है ब। अब देखिए बे के बाद पे आता है ना, तो पे किस तरह बनेगा, इस तरह कर कर इस तरह, जिस तरह बे बनाए थे उसी तरह बनेगा, बस इसके नीचे तीन ठो नुक्ता देना है। बे में एक ठो नुक्ता था और इसमें तीन नुक्ता रहेगा, तो ये क्या हो गया पे। पे का प्रोनाउंसिएशन होता है प। अब चलिए देखते हैं ते कैसे बनता है। देखिए यहाँ से स्टार्ट करना है और ऐसे कर कर ऐसे, और बे में और पे में नीचे नुक्ता दे रहे थे, नीचे बिंदु दे रहे थे, ते में ऊपर दो ठो बिंदु देना है, तो ये हो गया ते। क्या करना है, यहाँ से करना है थोड़ा सा मोड़कर और इस तरह सीधा लेकर चले जाना है और ऐसे, ठीक है। तो ये बन गया ते, और ते का प्रोनाउंसिएशन त होता है। अब देखिए टे, टे बनाना है ना, तो उसी तरह बिल्कुल इस तरह कर कर सीधा खींचेंगे और ऊपर जिस तरह दो ठो नुक्ता था ते में, अब यहाँ पर ऐसे कर कर ऐसे बना देना है। किस तरह बनाना है एक बार और मैं बता रही हूँ। ऐसे सीधा खींचना है और इस तरह कर कर ऐसे, तो ये क्या बन गया टे। और टे का प्रोनाउंसिएशन क्या होता है, ट। अब चलिए हम लोग सीखते हैं से कैसे बनाएंगे। देखिए यहाँ से ऐसे खींचना है और सीधे लेकर चले जाना है इस तरह, तो ये बन गया से, लेकिन इस पर तीन ठो नुक्ता देना है, तीन ठो बिंदु, तो ये हो गया कम्प्लीटली से। अब आप लोग ऐसे नहीं कीजिएगा कि इधर से लेकर चले जाए ऐसे, ये तो उल्टा हो जाएगा ना। आप लोग हमेशा इधर ही से लेकर जाइएगा ऐसे, तो परफेक्ट बनेगा। और ऊपर तीन ठो नुक्ता, तो ये हो गया से। और से का प्रोनाउंसिएशन क्या होता है, स। अब चलिए समझते हैं ज़रा जीम को कैसे लिखा जाता है। देखिए इस छोटा सा इस तरह करना है और फिर ऐसे इसको सीधा खींच देना है, और सीधा खींचने के बाद बिल्कुल यहीं से ऐसे करके ऐसे, ठीक है, और बीच में इस तरह एक ठो बिंदु दे देना है, नुक्ता। तो ये क्या हो गया जीम। कैसे बनाएंगे, छोटा सा इस तरह डॉट की तरह दे देना है और ऐसे कर कर सीधा, और फिर यहीं से इस तरह गोल, ठीक है, ऐसे, और ये बीच में बिंदु, तो ये क्या हो गया, जिम हो गया। और जिम का प्रोनाउंसिएशन क्या होता है, ज।
अब देखिए चे भी जो होता है ना वो बिल्कुल जिम ही की तरह बनता है, उसी तरह इस तरह खींचना है और सीधा इस तरह खींचकर और उसी तरह गोल बनाना है ऐसे। और बस अंतर ये रहेगा कि जिम में एक ठो बिंदु था और इसमें तीन ठो बिंदु रहेगा इस तरह। तो ये हो गया चे, ठीक है, बिल्कुल जिम ही की तरह बनाना है और बीच में तीन ठो बिंदु, तो ये क्या हो गया चे। और चे का प्रोनाउंसिएशन होता है च। अब बारी आती है हे की। हे भी बिल्कुल उसी तरह बनेगा जिस तरह जिम और चे बना, इसी तरह, और बिल्कुल सीधा कर कर और इसी तरह गोल बनाना है और बस यही हो गया। इसमें ना बिंदु ना कुछ भी, बिल्कुल इसी तरह। ये क्या हो गया हे। हे का प्रोनाउंसिएशन होता है ह। अब आगे आता है खे। तो खे भी बिल्कुल उसी तरह ही रहेगा, इस तरह करना है, सीधा खींचना है और गोल इस तरह बनाना है और बस। जिम चे में बीच में था और हे में कुछ भी नहीं था, और खे में जो है ना ऊपर बिंदु रहेगा इस तरह ऊपर, तो ये हो गया खे। और खे का प्रोनाउंसिएशन क्या होता है ख। अब चलिए आगे सीखते हैं दाल को कैसे बनाया जाएगा। देखिए ऐसे कर कर ऐसे, ये हो गया दाल। कैसे बनता है आप लोग गोला इस तरह देखे होंगे, इस तरह होता है गोला, और इसी को आधा काट दीजिए और यही हो गया दाल। ऐसे आप लोग बना सकते हैं, मतलब एक ट्रिक बता रही हूँ मैं। तो ये क्या हो गया, ये दाल हो गया। और दाल का प्रोनाउंसिएशन क्या होता है, तो द होता है। अब आगे है डाल। दाल कैसे बनाना है, बिल्कुल दाल ही की तरह बनाना है। दाल इस तरह था ना, दाल की तरह बन गया। अब ऊपर इस तरह से दे देना है, ऐसे कर कर ऐसे। किस तरह बनाना है एक बार फिर से मैं बता रही हूँ, ऐसे सीधा और फिर ऐसे बी, जिस तरह आप लोग बनाते हैं ना बी, ऐसे बी बनाते हैं ना स्मॉल बी, उसी तरह बिल्कुल यहाँ पर बना देना है दाल के ऊपर। तो ये क्या हो जाएगा डाल, ठीक है। और डाल का प्रोनाउंसिएशन क्या होता है, तो ड होता है। देखिए जाल भी बिल्कुल दाल और डाल की तरह ही बनेगा। जाल कैसे बनेगा, मान लीजिए ये दाल हो गया और उसके ऊपर इस तरह बिंदु दे देना है। दाल के ऊपर उस तरह बी बना रहे थे ना, अब जाल के ऊपर सिर्फ नुक्ता इस तरह बिंदु दे देना है, तो ये क्या हो जाएगा जाल। और जाल का प्रोनाउंसिएशन होता है ज, नॉट ज, ज, ठीक है। अब आ, आगे आता है रे। रे को कैसे इस तरह एक छोटा सा इस तरह बना देना है और एक तिरछा खींच देना है इस तरह बाएं तरफ, तो ये क्या हो गया रे। क्या हो गया रे। ऐसा नहीं है कि इसको इस तरह कर दिए और दाएं तरफ खींच दिए तो ये उल्टा हो जाएगा, ऐसा नहीं करना है, हमेशा इस तरह सीधा खींच कर ऐसे, तो ये क्या हो गया रे, हमेशा बाएं तरफ। और रे का प्रोनाउंसिएशन होता है र।
अब चलिए आगे बढ़ते हैं रे। रे कैसे बनेगा? बिल्कुल रे की तरह ही बनेगा, ऐसे तिरछा खींचना है बाएं तरफ, ये हो गया रे। और इसी पर आप इस तरह बी बना देंगे, जैसे कि डाल में बना रहे थे, इसी तरह बी बना देंगे तो ये हो गया रे। और रे का प्रोनाउंसिएशन क्या होता है? तो ड़ा होता है। अब चलिए आगे सीख लेते हैं जे। जे कैसे बनता है? बिल्कुल रे और रे की तरह ही बनेगा, उसी तरह बाएं तरफ खींच देना है। और जैसे आप रे पर ऊपर भी बना रहे थे, अब यहाँ पर बिंदु बना देंगे तो ये क्या हो जाएगा? जे। क्या हो जाएगा? जे। और जे का प्रोनाउंसिएशन होता है ज। अब आगे है जे। देखिए इसी तरह रे की तरह खींचना है आपको और ऊपर तीन ठो इस तरह बिंदु दे देना है, तो ये हो गया जे। जे देखिए जे इस तरह बनता है तो इसको जे पढ़ा जाता है, और जे इसको आधा ज और ये इस तरह पढ़ा जाता है, तो इन दोनों में थोड़ा सा का फ़र्क होता है। ये होता है जे और ये होता है जे, यानी कि ये मिला देना है, और इस पर एक बिंदु, इस पर तीन तीन बिंदु, ठीक है। तो ये हो गया, इन दोनों का प्रोनाउंसिएशन ज ही होता है, इस जे का भी प्रोनाउंसिएशन ज। अब आगे है सीन। सीन को कैसे बनाएंगे? देखिए सबसे पहले आप इस तरह कलम रखेंगे और उसके बाद थोड़ा सा ऐसे मोड़ेंगे, एक बार, दो बार, ये हो गया एक, दो और ये तीन, और तीसरा नुक्ता के बाद तीन ठो, एक दो तीन ठो कोन निकालने के बाद इसको बड़ा सा इस तरह गोल बना देंगे, तो ये क्या हो गया? सीन। ये ध्यान रहे कि एक दो तीन, ये जो तीन नोक निकला है ना, ये तीन ठो निकलना चाहिए। ये हो गया सीन। और सीन का प्रोनाउंसिएशन होता है सौ, और कभी-कभी इस सीन को ऐसे भी लिखा हुआ आपको मिलेगा, तो ये दोनों का मतलब एक ही होता है, ठीक है। तो इसमें घबराइएगा नहीं आप लोग। अब आगे आती है बड़ी शीन की बात, तो ये भी बिल्कुल सीन की तरह ही बनेगा, ऐसे ऐसे तीन ठो हो गया और फिर इस तरह, बस बड़ी शीन में तीन ठो नुक्ता ऊपर आ जाता है, तीन ठो बिंदु, तो ये हो गया बड़ी शीन। और इसका प्रोनाउंसिएशन होता है श, और इसको कभी-कभी ऐसे भी लिखा जाता है, ठीक है, ऐसे जिस तरह छोटी सीन को इस तरह कर कर और इस पर तीन ठो बिंदु नहीं था, अगर इस पर हटा दिया जाए तो ये छोटी सीन और ये, ये भी छोटी सीन, और जैसे इस पर तीन ठो बिंदु दे दिया जाएगा तो ये बड़ी सीन और ये दोनों बड़ी सीन हो गया, और इसका प्रोनाउंसिएशन होता है श, तलाबे श।
तो यहाँ तक समझ में आ गया। मैं इस वीडियो में आपको बता दी कि अलिफ से लेकर बड़ी शीन तक कैसे लिखा जाता है, यानी कि 19 लेटर मैं आपको इस वीडियो में क्लियर करा दी, और जो स्वाद से लेकर बड़ी ये तक लिखना है उसको मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगी। और ये भी 19 लेटर ही है, यानी कि 50% आपको इस वीडियो में क्लियर हो गया और इसका जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें 50% क्लियर हो जाएगा, ठीक है। और इसका शॉर्ट वीडियो बनाने का दो रीज़न है, पहला तो वीडियो लंबा हो जा रहा है, ठीक है, और दूसरा आप लोगों का टास्क बड़ा हो जाए एक तरह से देखा जाए तो। तो ठीक है, आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।